वेल्कम टो माई चैनल बैबीज क्रियेटिविटी आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारा सा कुबसूरा सा कुरोशे से फूल बनाना सिखाऊंगी जो के हम स्टार्ट करेंगे एक चेन से सबसे पहले हम स्लिप स्टेच लेंगे और सिक्स की एक चेन बनाएंगे मेरी चेन कंप्लीट हो चुकी है अब मैं फिर्स्ट स्टेच में एक सिंगल क्रोशे से एक स्टेच मना के एक लूप मना लूँगी और पूरे लूप में हम सिंगल क्रोशे से इसको लॉक करते जाएंगे इस लूप के इर्द किर्द हम ऐसे ही बनाते जाएंगे सिंगल क्रोशे से लूप मेरा कंप्लीट होने वाला है सिंगल क्रोशे के साथ मेरा लूप कंप्लीट हो चुका है अब मैं फर्स्ट स्टेच में फ्री की एक चेन बनाऊंगी ताकि मैं फर्स्ट पैटल को बनाना स्यूर करूं वन तू त्री अब सेम स्टेच में हम फर्स्ट पैटल बनाना स्टार्ट करेंगे और डबल क्रोशे फोर डबल क्रोशे अड़ करते जाएंगे 1 2nd double crochet in the same stitch 3rd double crochet in the same stitch 4th double crochet in the same stitch और हमारी पैटल फर्स्ट पैली कंप्लीट हो जाएगी नेक्स्ट पे मूव करने के लिए हम नेक्स्ट स्टीच में एक सिंगल क्रोशे अड़ करेंगे जहां से हम नेक्स्ट पैटल को स्टार्ट करेंगे पैटल मेरी कंप्लीट हो चुकी है 2nd बनाने के लिए हम एक सिंगल क्रोशे करेंगे और थ्री की चैन बनाएंगे 1,2 अब फॉर डबल क्रोशे अड़ करेंगे इसमें इसमें स्टेच में फर्स्ट सेकेंड तर्ड डबल क्रोशे इंड़ करेंगे 4th double crochet in the same stitch 4th double crochet in the same stitch मेरी सेकंड पैटल कम्प्लीट हो चुकी है अब सेम प्रोसीजर को फॉलो करते हुए थर्ड पैटल बनाने के लिए वन सिंगल क्रोशे एड़ किया थ्री कीचेन बनाई और सेम फॉर डबल क्रोशे एड़ करेंगे इन दे सेम स्टेज परस्ट डबल क्रोशे 2nd double crochet now 3rd double crochet now 4th double crochet और हमारी 3rd petal भी complete हो चुकी है next stitch में एक सिंगल क्रोशे अगें 4th petal बनाने के लिए और अगें चेंग 3 1, 2, 3 same stitch में अगें 4 double crochet 1st double crochet 2nd double crochet 3rd double crochet 4th double crochet now 4th double crochet 4th double crochet 4th double crochet हमारी 4th petal भी complete हो चुकी है 5th petal बनाने के लिए सिंगल क्रोशे अगें एक सिंगल क्रोशे एड़ करेंगे सेम प्रोसीजर फॉलो करते होए 3 की चें 5th petal बनाने के लिए 5th petal बनाने करें 4th petal बनाने के लिए 1,2,3,4 double crochet 3rd double crochet और इसको फिर्सर में साथ लॉक करदेंगे में सिंगल क्रोशे ऐड़ करेंगे और यहां इसको लॉक करनेंगे हमारा फूल कम्प्लिट हो चुका है सारी पेटल्स मन चुकी है और अब इसको हम इदर लॉक कर देंगे एक्स्ट्रा यान हम काट देंगे सीजर के साथ इसको इसके लूप में से गुजार के हम दॉप कर देंगे हमारा फूल कंप्लीट हो चुका है एक में पहले बना चुकी हूँ वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ यह हम कहीं भी लगा सकते हैं बेबी के शूज पे फ्रॉक पे विरएवर यू वांट बहुत ही प्यारा और सादा सा फूल है विगनर्स के लिए अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सबस्क्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए शुक्रिया